बिजाई क्षेत्र में करीब 14 लाख हेक्टेयर की भारी गिरावट आने तथा कुछ इलाकों में प्राकृतिक आपदाओं से फसल को नुकसान होने से चालू मार्केटिंग सीजन के दौरान कपास के घरेलू उत्पादन में भारी कमी आने की आशंका व्यक्त की जा रही है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने कपास का उत्पादन 2023 से 24 सीजन के 325.22 लाख गांठ 170 किलो की प्रत्येक गांठ से 26 लाख गांठ घटकर 2024 से 25 के सीजन में दो सौ निन्यानवे दशमलव दो छह लाख गांठ रह जाने का अनुमान लगाया। उधर अमरीकी कृषि विभाग यूएसडीए ने समीक्षाधीन अवधि के दौरान भारत में रुई का उत्पादन घटकर 240 लाख गांठ पर सिमट जाने की संभावना व्यक्त की है, जो पिछले सीजन के उत्पादन दो सौ चौवन लाख गांठ से 14 लाख गांठ कम है। यूएसडीए की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार 2024 से 25 सीजन के दौरान भारत में अट्ठानवे लाख गांठ के बकाया स्टॉक, 240 लाख गांठ के उत्पादन तथा 23 लाख गांठ के संभावित आयात के साथ रुई की कुल उपलब्धता 361 लाख गांठ पर पहुंचने का अनुमान है। इसमें से 255 लाख गांठ का घरेलू उपयोग तथा 13 लाख गांठ का निर्यात होने के आसार है। इसके फलस्वरूप 2024 से 25 सीजन के अंत में रुई का बकाया अधिशेष स्टॉक घटकर तिरानवे लाख गांठ रह जाएगा। इसके मुकाबले 2023 से 24 सीजन के दौरान 108.20 लाख गांठ के पिछले बकाया स्टॉक, दो सौ चौवन लाख गांठ के उत्पादन तथा 8.90 लाख गांठ के आयात के साथ रुई की कुल उपलब्धता तीन सौ इकहत्तर दशमलव एक शून्य लाख गांठ पर पहुंची। इसमें से 250 लाख गांठ का घरेलू उपयोग तथा 23.10 लाख गांठ का निर्यात होने के बाद सीजन के अंत में अट्ठानवे लाख गांठ रुई का अधिशेष स्टॉक बच गया था। अमरीकी गांठ का वजन 213 किलो के करीब रहता है। इस तरह यूएसडीए की रिपोर्ट से पता चलता है कि वर्ष 2023 से 24 के मुकाबले 2024 से 25 के सीजन में भारत से रुई का पिछला बकाया स्टॉक 10.20 लाख गांठ कम रहा, जबकि उत्पादन में 14 लाख गांठ तथा निर्यात में 10.10 लाख गांठ की गिरावट आई। दूसरी ओर रुई के घरेलू उपयोग में 5 लाख गांठ तथा आयात में 14.10 लाख गांठ का इजाफा होगा। Bureau report, market times TV.